दोस्तों इस वीडियो में मैं एक ऐसा AdSense Alternative के बारे में बात करने बाला हूँ जो कि आपको Day 1 से Monetization की Option प्रोभाइट करता है और जिस Advertising Network के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो बहुत ही Popular Advertising Network है and Trusted Advertising Network है जिसका नाम है Monitech आप देखो Monitech का नाम सुनके आप लोग सोच रहे हूँ Monitech का Pop Ads and Pop Under Ads के बारे में मैं बात कर रहा हूँ मगर बिल्कुल ही मैं Pop Ads and Pop Under Ads के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ इस वीडियो में मैं Monitech का Smart Link Ad के बारे में बात कर रहा हूँ जो कि आप यहां पर देख सकते हो smart link ad and इस ad का potential मैं पहले दिखा देता हूँ आप लोगों के साथ and statistics आप लोगों के सामने share करता हूँ and उसके बाद मैं detail में बताने वाला हूँ कैसे मैं smart link ad को एक site में implement किया था जिसमें 502,000 traffic आता है regular उसमें क्या earning हो रहा है सारा जनकरी मैं देने वाला हूँ and कैसे implement किया ओ भी मैं दिखाने वाला हूँ so पहले statistics देख लेते हैं so basically यहां पर देख सकते हो smart link जो ads है उसका Indian traffic में impression आया था 2005 आप देखो smart link ad में click करेगा बंदा तभी आपको impression शो होगा अगर आपके ads पे clicks नहीं आ रहा है तो आपका impression शो नहीं करेगा so basically ads ऐसे place करना है ताकि आपके ads पे बंदा click करे ठीक है तभी आपको earning होगा तो यहां पर देख सकते हो Indian traffic है Indian traffic में 2.03 dollar का CPM मिला है जो की काफी अच्छा मुझे लगता है यह है and मैं इस site पे implement किया था smart link ad को उस site का traffic waste हो रहा था क्योंकि उस site में ad limit लगा पड़ा था इसलिए मैं इसको try किया उस site में तो आपके पास अगर कोई ऐसा site है जिसमें ad limit लगा पड़ा है या तो adsense approval नहीं मिल रहा है and regular कुछ न कुछ traffic आ रहा है आपके ब्लॉग में अगर आप link पे क्लिक ला सकते हो तो ही अब के लिए यह फाइदमन है अब देखो कैसे website में smart link ad को banner ads के तौर पे मैं use किया था उसको आप लोगों के सामने अभी दिखाने वाला हूँ so basically statistics तो यहां पे इंडियन traffic में देख सकते हो टू डॉलर का cpm rate मिला है बंगलादेश से जो काफी अच्छा मुझे लगता है अब देखो smart link को कैसे आप अपना website में banner ads के तौर पे यूज कर सकते हो practically दिखाने वाला हो चलो smart link ad को कैसे use करते हैं वो पहले दिखा देते हैं smart link ad अगर आप create करना चाते हो basically आपको यहां पे create new पे क्लिक करना है और यहां पे देख सकते हो तीन option मिलता है आप बीना website का भी smart link ad को use कर सकते हो so get link पे क्लिक करके यहां पे get tag पे क्लिक करके आप smart link ad ले सकते हो देख सकते हो direct ads आ चुका है सो इसको copy करके implement करना है इसको कैसे banner ads में मैं convert किया ओ दिखाने वाला हो practically अब description पे एक link मिलेगा वहां से आप directly इस article पे आ जाना यहां पे एकदम last में देखना direct ads to banner demo ads इसमें दो demo format है directly use कर सकते हो demo format को सो basically आपको demo format को use करने के लिए आपको यहां से demo format को copy कर लेना होगा सो ऐसे आप copy कर लेंगे करने के बाद आपके पास अगर blogger account है तो blogger में भी use कर सकते हो and अगर wordpress है तो wordpress में भी use कर सकते हो तो blogger में ही मैं दिखा देता हो तो यहां पर देख सकते हो एक post है age calculator तो इसको open करेंगे और यहां पर आप देख सकते हो यह जो chronological age calculator है इसका page में कोई भी यहां पर add show नहीं हो रहा है तो मैं basically क्या करूंगा इस post को open करूंगा और compose view पर अगर रहेगा तो आपको directly HTML view कर लेना है तो HTML view करने के बाद आपको अगर add को उपर में लगाना है तो यहां पर क्या करेंगे जो आप यहां से copy किये थे उसको यहां पर paste कर देंगे उसके बाद यह बाला जो link है इसको change करना मत वोलना तो यहां से यहां तक जो link है यह मेरा link है तो आपको change करके आप अपना link यहां पर डालना ठीक है न तो यह जो link था इस link को क्या करना है यहां पर बस डाल देना है ठीक है एड कैसे शो हो रहा है तो यहां पर देख सकते हो एड लग चुका है एड है वो कुछ इस तरीके का शो होगा फर्स्ट डेमो का जो एड है वो कुछ इस तरीके का शो होगा सेकेंड डेमो का एड भी मैं दिखा देता हो यहां से कॉपी करेंगे आप पूरा कॉपी करना है उस एड को तो मैं end पे लगा दिया और यहां पे यहां पे भी ध्यान से आपको इस link को change करना है यहां पे बस इतना ही आपको यहां से अपना जो direct link होगा उसको आपको यहां पे बस लगाना है बाकी कुछ change नहीं करना पड़ेगा सो उसके बाद मैं update कर चुका हूँ और refresh कर देते हैं फिर से page को और देख सकते हो जो next demo link है वो भी यहां पे आ चुका है यह दो demo ads है यह दोनों demo को भी आप use कर सकते हो अब देखो ऐसा कैसे ads आप create करोगे वो अब मैं दिखाने वाला हूँ बेसिकली यहां पे back करेंगे new post open कर लेती है अब देखो new post open करने के बाद यहां पे compose view पे करेंगे और उसके बाद आपको पहले एक demo image आपको अपना computer में download करके रखना होगा तो डाउनलोड आप कहीं से भी कर सकते हो Google से भी download करके रख सकते हो ऐसा image डाउनलोड करना जिस पे आपका clicks आए तो उसके बाद आपको क्या करना है upload from computer इस पे click कर देना है उसके बाद choose file पे जाना है और यहां से आपको image को upload करना होगा तो यहां पे मैं इस image को upload कर लेता उसके बाद इसको select कर लेना है और यहां पे देखो blogger post में आ चुका है यहां पे देख सकते हो कुछ इस तरीके का image show होगा ads के तरह ही दिख रहा है क्यूंकि मैं Google जो ads दिखाता है उसका ही screenshot लेके use कर रहा हूँ तो इस पे click करना है और आपको यहां पे original size पे check करना है और उ convenient की हिसाब से use कर सकते इसके बाद क्या करना है इसके बाद आपको यहां पे pencil icon पे click करना है और html view open कर लेना है अब html view open करने के बाद आपको क्या करना है देखो यहां से जो link है इसको आपको ध्यान से change करना होगा इतना तक link को cut कर दिया मैंने देखो इतना link को आप एक पर फिर से देख लेंगे image ठीक है तो उसको cut करने से कोई issue नहीं है मतलब यहां पर आपको क्या करना है direct link add करना है तो यहां से direct link मैं ले चुका हो और यहां पर paste कर दूँगा आप देखो इसको क्या करेंगे total जो code है इसको क्या करेंगे copy करेंगे एक बर compose view पर देख लेते हैं तो ऐसा आएगा तो मैं इसको implement करके directly दिखा देता हो और third demo मैं यहां पर डाल दूँगा उसका coding भी मैं यहां पर डाल दूँगा कोई भी issue नहीं है उसको भी implement कर देते हैं करके आप लोगों को दिखा देते हैं दुसरा कोई भी post मैं open कर लेता हूँ जैसे की यह जो post है इस पे मैं implement करके दिखा देता हूँ first में show होगा यह जो section है यहां पे show होगा तो कैसे करेंगे ? यहां पर directly इसको open करनें पोश्ट को पोश्ट क EPS करने के बाद आपको इस Pencil icon पर क्लिक करना है उसके बाद HTML view पर जाना है और मैं post के आपर में दिखाना चाहता हूं तो post के जश्ट ऊपर यहां पर उस JAYस कोट को को फिर से refresh करेंगे इस page को एड्स है वो यहां पे आ चुका है सो आप इसको इंड पे भी लगा सकते हो उपर में टॉप में भी लगा सकते हो आप अपना मर्जी के हिसाब से जहां पे क्लिक साथे गा वैसे जगा पे इसको प्लेस करना है ठीक है ना तो और इसको मैं यहां पे भी डाल दूंगा यहां पे डेमो फॉर्मेट ची करके मैं इसको इस एड का कोड में डाल गातू आप डायरेकली इस आर्टिकल पे विजिट करके भी यूज कर सकते हो यह तो अपने तरीके से अपने के लिए एड बनाओ और यूज कर सकते हो अपना साइट पे और इसका एक सबसे बड़ा फाइदा ही है यह इमेज है ठीक है और इमेज के अंदर जो डायरेक्ट लिंक है वो एडिड है इसलिए यहां पर देख सकते हो कि एड ब्लॉकर है फिर भी यह शो होग है इसमें रेविन्यू बनने का पॉसिबिलिटी ज्यादा रहता है आई होप के मैं समझा चुका हूं कि कैसे अब मोनी टैक का डायरेक्ट लिंक एड्स को बैनर एड में कनवर्ट करके अच्छा खासा रेविन्यू बना सकते हों अगर हिल्फुल रहा है तो वीडियो को लि बताना तो इज वीडियो मित नहीं मिलते हैं और बिकिस एक्साइटिंग वीडियो के साथ तिल्दीन है अब ग्रीड दे बवाई एंटिक एर